बच्चों यहाँ पे जो हमें पूछा गया है find equivalence point of 0.1 molar NH4Br solution. Guys हमें एक तरीके से ये पूछा गया है कि जब तुम्हारा न्यूट्रलाइजेशन हुआ किसका बच्चों, NH4OH और HBr का न्यूट्रलाइजेशन, मतलब सिर्फ ये बच रहा है अब at the end of reaction. What is the pH at this point? जब तुमने NH4OH वीक बेस और HBr स्ट्रॉन्ग एसिड का न्यूट्रलाइजेशन करवाया, उस वक्त जो तुम्हारा एंड पॉइंट पे या इक्विवेलेंस पॉइंट पे जब तुम्हारे पास सिर्फ सॉल्ट है, उस वक्त जो पीएच है that is what has been asked in the question. तो ये एक तरीके हाइड्रोलिसिस ऑफ सॉल्ट का क्वेश्चन है भाई, समझ गए गाइस, गॉट इट और नॉट? और वही फॉर्मूला हमने लगाया है। नाउ वेट, अब आते हैं बच्चों टाइट्रेशन कर्व्स पे। सबसे पहला strong acid plus strong base. Okay, अभी मैं मान के चल रहा हूं बेस हम ऐड कर रहे हैं किसमें, एसिड में। नाउ दैट इज इंपॉर्टेंट, तुम बेस ऐड कर रहे हो एसिड में या एसिड ऐड कर रहे हो बेस में, उन दोनों के कर्व अलग-अलग जाएंगे। नॉर्मली हम बेस को ऐड कर रहे हैं एसिड में। ये 0.1 मोलर था, ये 20 एमएल था, ये बेस भी हमने 0.1 मोलर ले लिया। तो न्यूट्रलाइजेशन कब होगा बच्चों, एंड पॉइंट कब आएगा, equivalence point rather, end point से भी better term would be equivalence point. Volume क्या होगी उस वक्त, 20 एमएल। जब तुम 20 एमएल बेस डाल दोगे तो तुम्हारा पूरा एसिड विल बी न्यूट्रलाइज। समझ आ रहा नहीं आ रहा है बच्चों? At that point milli equivalent of acid will be equal to milli equivalent of base. वहां से हमने निकाला कि जब volume of base added 20 ML हो जाएगा उस वक्त तुम्हारे पास सिर्फ सॉल्ट बचेगा। एन फैक्टर पे डिपेंड करता है, अभी हम मान के चल रहे हैं दोनों का एन फैक्टर 1 है। क्लियर है यहां तक गाइस? गुड। तो ये हम एग्जाम्पल है HCl plus NaOH। अब इसका कर्व देखते हैं बच्चों। Just a sec guys, one second please, मेरे कर्व बनाने के बाद ही तुम कर्व बनाना। ये 20 एमएल है, यहां पे हम क्या ले रहे हैं, वॉल्यूम ऑफ बेस एडेड। हमें पता है ये 20 पे सिर्फ सॉल्ट बचेगा, और इसका मैं जरा कर्व बना देता हूं।
ऐसे जाएगा। हाँ बना लो, रेदर एक काम करो, अभी रुक जाओ, मैं एक बार सारा इंडिकेट कर दूं इसमें, फिर समझ आ जाएगा। इस पॉइंट पे ये क्या है? Equivalence point. इक्विवेलेंस पॉइंट मतलब तुम्हारे पास यहाँ पे सिर्फ सॉल्ट है। सॉल्ट किस चीज का? स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस का। तो यहाँ पे तुम्हें बताओ, इसमें हाइड्रोलिसिस तो होता नहीं, पीएच क्या होगा ये बच्चों? सेवन। क्लियर है यहाँ तक guys? This is your pH at equivalence point. Clear हो गया यहाँ तक? गुड। अब हमारा फिनोफ्थेलिन कहाँ पे कलर चेंज शो करता है? पीएच एट या एट पॉइंट फाइव या नाइन मान लो, पीएच नाइन के अराउंड ये कलर चेंज शो करता है। मैं एक काम करूं, मैं इन दोनों की, अ, अभी मिथाइल ऑरेंज का भी मैं बताऊंगा, इन दोनों की मैं लिमिट चेक कर रहा हूं। एट पे कलर चेंज, एट के बाद कलर चेंज होना शुरू हो जाता है। तो ऐसे मान के चलो अराउंड दिस पीएच, इस पीएच के अराउंड तुम्हारा फिनोफ्थेलिन चेंजेस कलर। ये मैंने क्या मान लिया, एट या eight point five, getting the idea not. अभी मैं एट मान रहा हूं, एट के अराउंड ये कलर चेंज होना शुरू हो जाता है। तो फिनोफ्थेलिन ने जो कलर चेंज शो किया वो इस पीएच के अराउंड शो किया। हाँ है ना बच्चों, ये पीएच क्या हो गया, एट मान लो। समझ गए गाइस? तो इसका जो कलर चेंज शो हुआ वो इस पॉइंट पे हुआ। ये किसका है बच्चों? फिनोफ्थेलिन, फिनोफ्थेलिन पीएच। ठीक है ना बच्चों? थोड़ा सा है, मतलब इक्विवेलेंस पॉइंट ये था और फिनोफ्थेलिन के साथ जो एंड पॉइंट आ रहा है वो यहां पे आ रहा है, लेकिन नेग्लिजिबल डिफरेंस है। So phenolphthalein will work as a indicator of strong acid strong base titration, this indicator will work. अब आते हैं मिथाइल ऑरेंज पे। मिथाइल ऑरेंज को फॉर द टाइमिंग मैं मान के चल रहा हूं फोर पॉइंट फाइव या फाइव मान लो, ठीक है ना गाइस। तो ये हमारा क्या हो गया, मिथाइल ऑरेंज। मिथाइल ऑरेंज इस पीएच पे कलर चेंज शो करता है। समझ आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? तो हमने क्या कहा, ये कलर चेंज शो कर रहा है, वन सेकेंड, इस पीएच पे, तो यहाँ पे भी थोड़ा सा एरर है, but that is insignificant. Clear है बच्चों? Try to understand, methyl orange ने इक्विवेलेंस पॉइंट से थोड़ा पहले कलर चेंज शो कर दिया, फिनोफ्थलीन ने इक्विवेलेंस पॉइंट से थोड़ा आगे पे कलर चेंज शो कर दिया, but that difference is very less. तो यहाँ पे both indicators will work, methyl orange as well as phenolphthalein.
पहले नहीं कर सकता, थ्री पॉइंट वन पे ही कर।
मैं बताना चाह रहा था, मैं एक्चुअली इसके पास बनाना चाह रहा हूँ, तुम थ्री भी लोगे तो भी तुम्हारा चेंज वो है। मैं कर्व में इंडिकेट करना चाह रहा हूँ बेसिकली पास बना के कि तुम्हारा ये जो डिफरेंस आ रहा है ये इनसिग्निफिकेंट है। मतलब ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पे कहीं ना कहीं एक्चुअली टेन होना चाहिए, यहाँ पे कहीं ना कहीं थ्री होना चाहिए। समझ आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? थ्री के बाद कलर चेंज होना शुरू हुआ, और मतलब अगर मैं यहाँ पे थ्री ले रहा हूँ तो यहाँ पे मुझे एट लेना चाहिए, अगर मैं यहाँ पे फोर पॉइंट फाइव ले रहा हूँ तो मुझे यहाँ पे टेन लेना चाहिए। क्लियर हुआ या नहीं हुआ बच्चों? यहाँ पे क्रक्स ये है कि तुम्हारा दोनों ही इंडिकेटर वर्क कर जाएँगे, क्योंकि जो तुम्हारा डिफरेंस है, जो तुम्हारा उसका डिफरेंस है from the actual equivalence point वो बहुत कम है। समझ में आया नहीं आया बच्चों? तो your phenolphthalein, your phenolphthalein, एक मिनट बच्चों, हाँ तो बच्चों मैं तुम्हें क्या कह रहा था, जो फिनोफ्थलीन है और मिथाइल ऑरेंज है, they both work, they both work for strong acid strong base का टाइट्रेशन। बच्चों फिनोफ्थलीन और मिथाइल ऑरेंज दोनों ही वर्क करेंगे for your strong acid strong base का टाइट्रेशन। क्लियर है यहाँ तक? कोई डाउट किसी बच्चे को? नहीं? गुड। अब बाई चांस, बाई चांस मैं बेस में एसिड डाल रहा होता तो क्या कर्व बनता बच्चों? Do you realise उस वक्त कर्व कुछ ऐसा बनना चाहिए था? वेरी नाइस। क्या बन जाएगा बच्चों तुम्हारा? वन सेकेंड, इस टाइप से जाएगा। पहले स्ट्रॉन्ग बेस था, जैसे जैसे स्ट्रॉन्ग एसिड डालते गए तुम्हारा पीएच में इक्विवेलेंस पॉइंट के अराउंड पीएच में रैपिड जंप आता है। ओके, मतलब नीचे या ऊपर डिपेंडिंग अपॉन तुम एसिड में बेस डाल रहे हो या बेस में एसिड डाल रहे हो। क्लियर है गाइस? तो ये मैंने हटा दिया। मैंने सिर्फ तुम्हें बताया था कि अगर बेस में एसिड डालोगे then this is going to be your curve. समझ आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? गुड। हाँ, यहाँ पे मैं एक चीज बताना तुम्हें भूल गया था, ध्यान से देखो। जब तक तुम्हारा बेस हमने जो ऐड कर रहे हैं it is less than acid, तो तुम्हारा pH will be very much less than 7। ठीक है ना बच्चों? और जब बेस ज्यादा हो चुका है then you have got a strong base left, pH is much much more than 7। और इक्विवेलेंस पॉइंट के अबाउट तुम्हारा जंप आ रहा है। The term I am talking about is jump. एकदम से पीएच शूट करेगा अराउंड इक्विवेलेंस पॉइंट, उससे पहले स्ट्रॉन्ग एसिड, उसके बाद स्ट्रॉन्ग बेस, तो इक्विवेलेंस पॉइंट के अराउंड जंप आ गया। कोई डाउट किसी बच्चे को? नहीं? गुड। अब आते हैं वीक एसिड में strong base. Okay guys, I am taking 20, uh, क्या लिया था मैंने ऊपर बच्चों? 0.1 मोलर लिया था, तो यहाँ पे भी 0.1 मोलर 20 एम एल, और स्ट्रॉन्ग बेस जो हम ऐड कर रहे हैं वो 0.1 मोलर सॉल्यूशन ही ऐड करते जा रहे हैं। कर्व तब बनाना जब मैं ऑलरेडी बना चुका हूं, बहुत इंपॉर्टेंट है। पहले वाला आसान था, ये वाला डिफिकल्ट है बच्चों। ये है, ये 20 एम एल है, ठीक है बच्चों। ये पीएच है, ऊपर मैंने लिखा था कहीं pH, pH of solution. Okay guys, ये पीएच है। अब देखो इसका कर्व कैसे जाएगा। इसको मान लो 7,
बेस एसिड में डाल देना।
बेस डाल रहे हैं एसिड में, करेक्ट, इस तरीके से जाएगा बच्चों। पे अटेंशन गाइस, पहली चीज हमारा देखते जाओ बच्चों, बहुत चीजें बतानी है इसमें। पहले मुझे ये बताओ, do you realise ये जो पीएच है ये कौन सा पीएच है? Equivalence point. उस वक्त पीएच क्या होगा? You will have a salt of weak acid and strong base, pH will be greater than 7। यहां पे आ जाएगा 7 प्लस हाफ पीके प्लस लॉग सी। समझे या नहीं समझे guys? It is greater than 7, तुम्हें दिख रहा है, ठीक है ना बच्चों। इस वक्त पीएच क्या था?
सिर्फ वीक एसिड थी, मतलब half P K A minus log C. यहाँ पे हमने बेस डाला ही नहीं है, ये वॉल्यूम ऑफ बेस है यहाँ पे बच्चों के, जैसे ऊपर कर रहे थे आप। एनएओएच लेके चल रहा हूँ मैं स्ट्रॉन्ग बेस। ये पीएच क्या है बच्चों? This is the pH of weak acid solution. ये पीएच कितना है? Half P K A minus log. अब तुम्हें पता है जैसे ही हमने उसमें स्ट्रॉन्ग बेस डाला, वीक एसिड के अंदर स्ट्रॉन्ग बेस डाला, क्या बन जाएगा? एसिडिक बफर। और buffer resist change in pH, इसलिए उसका जो पीएच में इंक्रीज आ रहा है वो ग्रेजुअल आ रहा है, उसमें जंप आ रहा था इक्विवेलेंस पॉइंट के अबाउट। यहाँ पे तुम्हारा पीएच में इंक्रीज आएगा but it is going to be a slow increase. कोई डाउट किसी बच्चे को? गुड। ये मैं लिख दूँ क्या इधर? This is half P K A minus log C बच्चों। कोई डाउट यहाँ तक? अब ये कौन सा पॉइंट है guys? This is the point of maximum buffer capacity. क्यों? क्योंकि यहाँ पे अभी, अच्छा गाइस ये वॉल्यूम क्या होगी इसके करस्पॉन्डिंग? आधा न्यूट्रलाइज हुआ है, आधा न्यूट्रलाइज होगा तो तुम्हारा सॉल्ट बन गया आधा, और जो एसिड है वो बच गया आधा। गेटिंग the idea और नॉट बच्चों? तो ये वॉल्यूम क्या होगी? 10 M L. Half equivalence point, this is your half equivalence point. कोई डाउट किसी बच्चे को? और यहाँ पे मैक्सिमम बफर कैपेसिटी तुम देख रहे हो, हम बेस ऐड करते जा रहे हो और पीएच में चेंज कम है, ठीक है ना गाइस? क्लियर है यहाँ तक? इस पीएच को क्या हम क्या हम क्या बोलेंगे बच्चों? उस वक्त पीएच क्या होता है? एसिडिक बफर में मैक्सिमम बफर कैपेसिटी कब होता है? एच ए और ए माइनस के amount same, pH equal to P K. तो ये पीएच हमारा क्या है बच्चों? पीके। इस वक्त पीएच क्या है? पीके। अब आते हैं किस पे बच्चों? इंडिकेटर्स। फिनोफ्थलीन शो करता है अराउंड 8। वर्क कर रहा है नहीं कर रहा है बच्चों? फिनोफ्थलीन वर्क कर रहा है। मिथाइल ऑरेंज शो करता है somewhere around here. Methyl orange fail, phenolphthalein works, methyl orange fails बच्चों। समझ में आया नहीं आया? कोई डाउट किसी बच्चे को? बना लो बच्चों, मेक द डायग्राम।
बना होगा, टाइम लगेगा क्या? और एक चीज बता दो, जब तुम्हारा इक्विवेलेंस पॉइंट अचीव हो चुका है उसके बाद और बेस डालोगे तो you will have strong base at the end of reaction. समझ आ रहा नहीं आ रहा? इक्विवेलेंस पॉइंट क्या, तो बेस बचा रह जाएगा, इसीलिए तुम्हारा रैपिड इंक्रीज इन पीएच आया उसके बाद। After equivalence point there is a rapid increase in pH because you are left with a strong base. Got it? Good. Note it down बच्चों। हाँ तो बच्चों यहाँ तक समझ गए। अब आते हैं थर्ड पे, strong acid plus weak base. मैं इसको ऐसे लिखता हूँ, पहले वीक बेस फिर स्ट्रॉन्ग एसिड, क्योंकि वीक बेस के अंदर हम क्या ऐड कर रहे हैं बच्चों? Strong acid. ये 0.1 मोलर 20 एम एल, ये 0.1 मोलर ऐड करते जाएँगे हम, ठीक है बच्चों। ये मान लो 20 M L of acid, volume of से स्ट्रॉन्ग एसिड एच सी एल ले लिया, ठीक है बच्चों। यहाँ पे पीएच ये हो गया हमारा 7 बच्चों। इस तरीके से जाएगा कर, ठीक है बच्चों। ये इक्विवेलेंस पॉइंट है। इस वक्त पीएच क्या होगा बच्चों? इस वक्त पीएच क्या होगा? ये होगा नहीं होगा बच्चों? 7 से कम। गॉट इट और नॉट गाइस? क्लियर हो गई ये चीज हर एक बच्चे को? फाइन। इस वक्त क्या होगा पीएच या rather pOH?
pOH equal to half.
pOH will be equal to half pKb minus log C is pOH, क्योंकि अभी तुम्हारे पास सिर्फ वीक बेस था। ये पॉइंट क्या आ गया बच्चों?
ये है मैक्सिमम बफर कैपेसिटी बच्चों, क्योंकि तुम्हें पता है जब वीक बेस में स्ट्रॉन्ग एसिड डालोगे तो you will get a basic buffer. जब तक एसिड की अमाउंट जो डाली गई है वो बेस से कम है, you will be left with weak base and you will have salt. समझ आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? स्ट्रॉन्ग एसिड तुमने वीक बेस से कम डाली तो तुम्हारे पास वीक बेस बच गया प्लस सॉल्ट बन गया, you are getting a basic buffer. तो उसका जो पीएच में जो चेंज आ रहा है वो ग्रेजुअल आ रहा है। समझ गए गाइस? और ये इस वक्त इस पॉइंट पे पीओएच क्या होगा बच्चों? पीकेबी। क्लियर हुआ है नहीं हुआ गाइस? कोई डाउट किसी बच्चे को यहाँ तक? अब आते हैं फिनोफ्थलीन पे बच्चों। Let us go on to phenolphthalein. Phenolphthalein ने कलर चेंज शो कर दिया यहां पे, ठीक है ना बच्चों? और मिथाइल ऑरेंज ने कहां पे कलर चेंज शो करा? Very near the equivalence point. Methyl orange works, phenolphthalein fails, ठीक है ना बच्चों? फिनोफ्थलीन फेल्स बच्चों। वो कुछ समझ में आया नहीं आया ये बताओ मुझे, बोलो गाइस। आ गया, गुड, नोट कर लो। टाइम लगेगा अभी नोट करने में, अभी स्टार्ट किया है, अच्छा हाँ। तो बच्चों अब आते हैं फोर्थ पे, weak acid plus weak base. Base add कर रहे हैं हम एसिड में बच्चों, ठीक है ना गाइस? जैसे हमारा C H three C O H में N H four O H दे हमारा, तो बच्चों क्या होगा जरा देखो, 0.1 ले रहे थे ना बच्चों। इसमें तुम्हें याद है कि जब तुमने बेस डालना शुरू किया तो क्या बन जाता है सॉल्यूशन में? वीक एसिड में वीक बेस डाला, लेकिन बेस की अमाउंट कम है, कौन सा बफर? Acidic buffer. Good.
और जब बेस की अमाउंट ज्यादा हो जाती है तो क्या बनता है? Basic buffer. हाँ या ना बच्चों? क्लियर हुआ या नहीं हुआ बच्चों? समझ गए? गुड। तो 20 M L is the equivalence point, ये पीएच 7 इस टाइप से कर्व जाएगा, क्योंकि तुम्हारा ये, अच्छा बच्चों ये ऊपर वाले में मैंने ये बता दिया था ना बच्चों कि यहाँ पे बफर में जो बफर में जो पीएच में जो चेंज आ रहा है वो ग्रेजुअल आ रहा है, और जब इक्विवेलेंस पॉइंट हो चुका उसके बाद पीएच में आएगा रैपिड डिक्रीज। हाँ है ना बच्चों? यहाँ पे हमारे पास, यहाँ पे एसिडिक बफर, यहाँ पे बेसिक बफर बच्चों, तो पीएच में जो चेंज आएगा वो ग्रेजुअल आएगा। ये पीएच क्या होगा बच्चों? P K A minus P K B. समझ में आया नहीं आया बच्चों? क्लियर है यहाँ तक? ये पीएच क्या होगा? Half P K minus log C. ये पीएच क्या हो जाएगा? पीके। समझ आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? क्लियर हो रहा है नहीं हो रही है गाइस ये चीज? गुड। तो इस टाइप का हमारा कर्व बनेगा। डिपेंड करता है ये सात से ऊपर जाएगा नीचे आएगा ऑन के एंड के बी। के ज्यादा है तो सेवन से नीचे पहुँच जाएगा, के बी ज्यादा है सेवन से ऊपर पहुँच जाएगा। समझ आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों? मतलब it depends on the relative value of K and K B. समझ गए बच्चों? मैंने सात से ऊपर बना दिया ऐसे ही, कुछ तो दिखाना है ना कि सेवन नहीं है, सेवन से ऊपर भी हो सकता है नीचे भी हो सकता है। गुड। मिथाइल ऑरेंज, सॉरी पहले फिनोप्थिलीन पे आते हैं। फिनोप्थिलीन कलर चेंज शो करेगा अराउंड हियर, और मिथाइल ऑरेंज कलर शो करेगा around here. Both fail, both indicators fail बच्चों, दोनों इंडिकेटर फेल कर गए। कुछ समझ में आया या नहीं आया बच्चों? Sure you got that? That's great. अगर समझ गए हो तो बड़ी अच्छी बात है।
ओके, ऑनलाइन वाले बच्चों समझ आया नहीं आया?
Yes sir.
Okay अच्छा बच्चों एक चीज मैं तुम्हें बता दूँ प्लीज, ये शायद तुमने किसी जमाने में टेंथ में पढ़ा होगा, यूनिवर्सल इंडिकेटर।
Yes sir.
उसमें मुझे ये बता दो गाइस, पीएच, अ, न्यूट्रल सॉल्यूशन का हम क्या करेंगे, उसमें इंडिकेटर का कलर क्या होता है?
सर आप ही को बताना
इंडिकेटर इट इज ग्रीन बच्चों, ठीक है गाइस। यूनिवर्सल इंडिकेटर में क्या होता है, हम कई इंडिकेटर मिक्स कर देते हैं ताकि वो हर पीएच वैल्यू पे अलग-अलग कलर शो करे।
तो आपस में रिएक्ट नहीं कर जाएँगे क्योंकि वो कोई एसिड होगा कोई बेस होगा।
इतना ना पूछो मेरे से, ठीक है। It is a mixture, mixture of number of indicators, कई इंडिकेटर्स का मिक्सचर है, and it shows different colour at different pH, different colour for different pH value बच्चों। क्लियर हुआ या नहीं हुआ बच्चों, बता दो मुझे। Very good. Your indicators and titration curves both we have covered.